बेटनोवेट का जो काम करने का जो तरीका है, जब आप इसको लगाना इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी स्किन को पतली करने लगती है। यानी कि अगर आपके स्किन में कोई पिंपल्स है तो उसे हटाती है, आपके स्किन में कोई दाग धब्बे हैं तो उसे हटाने लगती है, और अगर आपके स्किन में कोई रिंकल्स है, झाइयों के लिए लगा रहे हैं, स्किन ग्लोइंग के लिए लगा रहे हैं, गोरे होने के लिए लगा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है जब आपके स्किन को वो छीलेगी, जो कि हेल्दी दिखती है आपके अनुसार, लेकिन ऐसा नहीं है, वो आपकी स्किन की जो नेचुरल जो परत होती है ना स्किन की, एक अपनी होती है स्किन, वो हटा देती है। वो हटाने के बाद आपको जो दिख रही होती है वो स्किन, वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है। उसके बाद सेंसिटिव होने के बाद आप कोई भी क्रीम लगाते हैं, जो आपका खुद का भी रेगुलर क्रीम होगा ना, वो भी सूट नहीं करेगा, आपकी स्किन इरिटेट होने लगेगी, आपकी स्किन रिएक्ट करेगी। हो सकता है कि आपकी स्किन में खुजली हो जाए, या हो सकता है कि आपको पिंपल्स नहीं आते थे उसकी वजह से आपको पिंपल्स भी आने लगे, या ये हो सकता है कि आपकी स्किन ब्लैक हो गई है पहले से जब आप बेटनोवेट लगाना बंद करते हैं। तो ये सारे रीजंस आपको देखने को मिलेंगे आफ्टर जब आप बेटनोवेट को स्टॉप कर देंगे लगाना। बेटनोवेट जो है एक स्टेरॉइड क्रीम है, जिसकी वजह से जो स्किन की जो प्रॉब्लम होती है ना, वो बहुत ही जल्दी ठीक करने शुरू कर देती है, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में केमिकल का यूज़ किया जाता है। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि अगर जब आप बेटनोवेट लगाना बंद करेंगे तो ये कितनी तेज़ी से आपके स्किन में हार्मफुल पहुंचा सकती है और आप किसी भी कीमत में अपने स्किन को वापस ठीक नहीं कर पाओगे। बहुत अगर किसी ने एक दो महीने बेटनोवेट यूज़ किया है तो शायद चांसेस है कि उनकी स्किन बच सके इस टाइम। अगर उन्होंने साल दो साल या रेगुलर वो लगाए जा रहे हैं तो उनकी स्किन जब वो एक ऐसा टाइम आएगा जब वो रिएक्ट करेगी, तब आपको सच्ची में ये लगेगा कि आपने क्या किया लगा कर इस बेटनोवेट को। तो ऐसा बिल्कुल ना करें। मेरी सलाह यही है कि आप बेटनोवेट ना लगाएं। बेटनोवेट जिन चीज़ों के लिए बनी है वो सिर्फ एंटीसेप्टिक चीज़ को लिए बनी है, जैसे कि कोई अगर चोट लग गई हो, कट लग गई हो, किसी को इरिटेशन हो रही है, किसी की वजह से स्किन में कुछ रिएक्ट हुआ है जिसमें आपको डॉक्टर ने सलाह दिया है, तो आप बेटनोवेट लगाओगे। लेकिन मैंने अभी तक ये भी देखा है कि आज तक किसी डॉक्टर ने भी बेटनोवेट लगाने का सलाह नहीं दिया है। न जाने क्यों लोग बेटनोवेट को लेके आ रहे हैं खुद से और लगाना ट्राई कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि एक दूसरे का देखा देखी या फिर यूट्यूब पे कुछ ऐसे सजेशन आपको देखने को मिले होंगे कि आप बेटनोवेट लगाओ तो गोरे हो जाओगे, आप बेटनोवेट लगाओ तो आपकी स्किन एकदम स्मूथ हो जाएगी, आप बेटनोवेट लगाओ तो आपकी स्किन में काफ़ी सारे चेंजेस आएंगे। तो ये सारी चीज़ें आप बिल्कुल ना करें। बेटनोवेट ऐसी चीज़ों के लिए नहीं बनाई गई है, वो एक पर्टिकुलर चीज़ पे बनाई गई है जो कि आपको डॉक्टर द्वारा रेकमेंड किया जाने पर ही बेटनोवेट का इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। ये तो रहा बेटनोवेट के कुछ ऐसे सवाल जो कि आपको ज़रूर जाननी चाहिए। और अगर आप में से कोई बेटनोवेट यूज़ कर रहा है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप क्यों यूज़ कर रहे हैं और किस चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं। और दूसरी चीज़, जो लोग बेटनोवेट लगाने के बारे में अभी सोच रहे हैं तो मेरी सलाह है कि बिल्कुल भी आप ना लगाएं।
और जिनको बेटनोवेट से रिएक्ट हो चुका है, स्किन ज़्यादा सेंसिटिव हो गई है, तो प्लीज़ हमें उसके लिए भी कमेंट कीजिए। मैं आपको उसके रिगार्डिंग कोई ना कोई अच्छा आपको उसका आंसर दूंगी जिससे कि आपकी स्किन सेफ हो जाए, ठीक है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिए, आपके लिए बेनिफिट हो और हमारे साथ आपका रिश्ता बना रहे। तो चलिए मिलते हैं अपने नए इन्फॉर्मेशन एंड नए गाइडलाइन के साथ। आज के लिए इतना ही, बाय बाय दोस्तों।